नमस्कर सभी EPS 95 पेंशन धारकों का आज के इस वीडियो में स्वागत है जैसा कि सभी EPS 95 पेंशन धारकों को अवगत है कि 28 अक्तुबर 2020 को संसरीय समिती की एक महत्वपूरना बैटक होने वाली थी और इस बैटक में EPS 95 पेंशन धारकों को नियुनतम पेंशन के रुप में 5000 रुपे दिये जाने के उफर फैसला हो सकता था ऐसा अपडेट जो हो निकल कर आया था ऐसे में यहां पर सभी EPS 95 पेंशन धारकों की निगाए संसरीय समिती की इस बैटक की और लगी हुई थी पर इस संसरीय समिती की बैटक का आयज़न 28 अक्तुबर 2020 को किया गया था और इस बैटक को अभी जो हो पोस्पॉंड कर दिया गया है और इसके लिए नोवंबर की तारीख जो यहां पर दी गई है तो इसी के संद्रबो में यह जो अपडेट है तो उसके बारे में अभी मैं आपको इस वुडियो में पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो आप इस वीडियो के साथ अंतरतक बने रही है वीडियो को विल्कुल भी स्कीप ना किजे ताकि यह जो संसद्य समीति की बैटक को को स्पॉंड करके नोवंबर मैने के लिए शेडूल किया गया है और EPS 95 पेंशन धारकों की पेंशन के बड़ोतरी के संद्रबो में इस बैटक में जो हो सकता है तो इसके बारे में जो आपको पूरी जानकारे मिल सकते और इस तरह के अपडेट जानने के लिए अगर आप है अपने चानल को अभी दक सब्स्राइब नहीं किया है तो विडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है तो उसे प्रेस करके रख लिजे समय में मिल रही है तो उसे बढ़ा कर 5000 रुपे किये जाने के उपर फैसला हो सकता था पर 28 सक्तूबर 2020 को किया गया था तो इस बैटक को अभी जो नहुंबर मैंने तक के लिए आगे क्यार दिया गया है तीन और चार नहुंबर को संसदी समिति की बैटक का आयजंज यहाँ पर शिडूल किया गया है जिसमें EPS 95 पेंशन धारकों की यह जो पेंशन बड़ोत्री का मुद्दा है तो इसके उपर जो फैसला हो सकता है सभी EPS 95 पेंशन धारकों को एक और इंतजार करना होगा तो जिया यह जो बैटक का आयजंज अभी किये जाने वाला है तो वो है 3 और 4 नहुंबर 2020 को तो जिया यहाँ पर इस बैटक का जो शोडूल है एजेंडा है तो इसके बारे में पूरी जानकारी दी हुए तो यहाँ पर EPS 95 पेशन धारग जो 28 अक्तुबर 2020 को होने वाली बैठक के बारे में जानना चाते थे तो उनके लिए अभी मैंने आपको इस वुडियों में जानकारी थी जिसके तरफ यह जो 28 सक्तुबर 2020 को सलसदिय समिती की बैठक का यहाँ पर आईजन किया गया था तो उस बैठक को आगे के लिए यहाँ पर 9 बर 3 और 4 के लिए यहाँ पर फिर से शेडूल कर दिया गया है तो यह EPS 95 पेशन धारकों के लिए यह जो जानकारी थी तो उसी जानकारी को अभी मैंने आपको इस वीडियो में दी वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी नहीं तो इस वीडियो को लाइक ज़रू कीजेगा और इस वीडियो को आप ज़्यादर से प्रेटर का बटन है तो उसे प्रेश करके आप चानल को सब्सक्राइब करके रख लिए और उसके बाद जो बैल का बटन आएगा उसे भी अप्रेश कर दीजेगा ताकि बोलिशे में आप से सब्मंदी जो भी अपडेट आए तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके हैं अगर आप शेयर मार्केट में इंवेस्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक ट्रेडिंग अकाउन की ज़रुवत परती हैं विडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने आपके लिए एक लिंक देके रखा है उस लिंक पर क्लिक कर गए अगर आप ट्रेडिं की ज़रुवत नहीं है अगर मान लीजे आपने 100 रुपे का कोई शेयर खरीदा और उसे 1500 रुपे में बेश दिया तो जो 50 रुपे का फाइदा होगा तो वो सीधे आपकी जेब में जाएगा इसके उपर वो आपको कोई भी ब्रुकरे चार्जस देने की ज़रुवत नहीं ह कोई भी यहाँ पर आपको चार्जस नहीं है तो इसके लिए अगर आप अकाउन ऊपन करना चाते है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक लिंक दिया हुआ है तो उस लिंक पर क्लिक करके आप घर बैटे आउनलाइन एक डीमैट अकाउन ऊपन कर सकते हैं तो चल यह अभी वीडियो में आगे बढ़ते हैं